हर दिन अपनी ज़िंदगी को एक नया ख्वाब दो, चाहे पूरा ना हो पर आवाज़ तो दो। एक दिन पूरे हो जाएँगे सारे ख्वाब तुम्हारे, सिर्फ एक नई शुरुआत तो दो। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 10 दिसंबर और स्टार्ट करते हैं आज के current affairs. चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए दोस्तों, ताकि आपको डेली मॉर्निंग में current affairs की वीडियोस मिलती रहे। यदि वीडियो आपको अच्छा लगता है तो इस वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि सभी की हेल्प हो सके जो भी आपके फ्रेंड्स गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। ठीक है, चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। वीडियो को आखिरी तक देखा करिए, एक एक क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है प्रत्येक गवर्नमेंट एग्जाम के लिए। ठीक है, चलिए पहला क्वेश्चन है, हाल ही में कोप ट्वेंटी फोर की चौबीसवीं बैठक कहाँ आयोजित की गई है? तो ये की गई दोस्तों पोलैंड में। ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट है। आपको बता दें दोस्तों कि United Nations Framework Convention on Climate Change के भागीदारों के सम्मेलन में कोप ट्वेंटी फोर की चौबीसवीं बैठक दिसंबर 2018 में पोलैंड में शुरू, पोलैंड में ये आयोजित हुई है। ठीक है, तीन दिसंबर को ये, तो याद रखिएगा बहुत महत्वपूर्ण है। चौबीसवीं बैठक कोप ट्वेंटी फोर की पोलैंड में आयोजित हुई है। अगला क्वेश्चन है, अपने सभी सार्वजनिक परिवहन को निःशुल्क करने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा है? तो ये है दोस्तों लग्जेमबर्ग। ठीक है, ऑप्शन डी। ठीक है, लग्जेमबर्ग ये अपने सभी सार्वजनिक परिवहन को निःशुल्क फ्री करने वाला दुनिया का पहला देश, पहली कंट्री बन गई है। ठीक है, तो ये याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अपने सभी सार्वजनिक परिवहन को निःशुल्क कर दिया है, दुनिया का पहला देश बन गया लग्जेमबर्ग। दोस्तों इस वीडियो में टारगेट लाइक से आज का सोलह हज़ार, तो फटाफट वीडियो को लाइक करके हमारा हौसला जरूर बढ़ाएँ। और आप हमारे Facebook page online study point को जरूर लाइक कर लीजिए दोस्तों, वहाँ पे हैंड रिटन नोट शेयर करता हूँ। इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फेसबुक पेज का लिंक है, या फिर अपने फेसबुक एप्लीकेशन से Online Study Point सर्च करके आप हमें फॉलो कर सकते हैं। भारतीय नौसेना दिवस हर वर्ष किस दिन मनाया जाता है? दोस्तों प्रतिवर्ष भारतीय नौसेना दिवस मनाया जाता है चार दिसंबर को। ठीक है, ऑप्शन सी। देखिए बता दें दोस्तों कि 1971 में उन्नीस सौ इकहत्तर में पाकिस्तान के साथ युद्ध के दौरान भारतीय नौसेना की भूमिका के सम्मान में यह दिन मनाया जाता है। ठीक है, जब भारतीय युद्धपोतों ने कराची बंदरगाह पर हमला किया था। ठीक है, तो याद रखिएगा प्रतिवर्ष चार दिसंबर को भारतीय नौसेना दिवस मनाया जाता है। क्वेश्चन फोर दोस्तों, भालू पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन किस शहर में आयोजित किया गया है? दोस्तों भालू पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किया गया आगरा यूपी में। ठीक है, आगरा यूपी में तीन से छः दिसंबर को आयोजित किया गया है। इसका उद्देश्य है भालू और अन्य जंगली जानवरों के कल्याण के सिद्धांतों, ज्ञान, अभ्यारण्यों और बचाव केंद्रों में ज्ञान साझा करना। ठीक है, तो भालू पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन किस शहर में आयोजित किया गया? आगरा यूपी में। क्वेश्चन फिफ्थ है, 26 जनवरी 2019 को भारत के गणतंत्र दिवस समारोह में किस देश के राष्ट्रपति मुख्य अतिथि होंगे? चीफ गेस्ट कौन होंगे? तो ये दक्षिण अफ्रीका के हैं। ठीक है, दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति हैं सिरिल रामाफोसा, ये चीफ गेस्ट होंगे। ठीक है, अगले साल 2019 में 26 जनवरी को याद रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण है। ठीक है, साउथ अफ्रीका के राष्ट्रपति सिरिल रामाफोसा। ठीक है, सिरिल रामाफोसा याद रखिए। अगला क्वेश्चन है, किस मंत्रालय ने द रिपब्लिकन एथिक और लोकतंत्र के स्वर नामक पुस्तक लॉन्च की है? करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन है सूचना और प्रसारण मंत्रालय। ठीक है, आठ दिसंबर को सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने द रिपब्लिकन एथिक और लोकतंत्र के स्वर, ठीक है, पुस्तक उनके कार्यकाल के पहले वर्ष में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा दिए गए कुल 243 भाषणों में पंचानवे चयनित भाषणों का संग्रह है। ठीक है, तो याद रखिएगा सूचना और प्रसारण मंत्रालय। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ है, बोगी बेल ब्रिज किस नदी पर बनाया गया है? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी ब्रह्मपुत्र। ठीक है, देखिए ब्रह्मपुत्र पर बोगो बोगी बेल ब्रिज का उद्घाटन 25 दिसंबर को किया जाएगा। ठीक है, ये असम के डिब्रू डिब्रूगढ़ को अरुणाचल प्रदेश में पासीघाट से जोड़ने वाला भारत का सबसे लंबा रेल सह सड़क पुल है। ठीक है, याद रखिएगा असम के डिब्रूगढ़ और असम अरुणाचल प्रदेश के पासीघाट को जोड़ेगा। ठीक है, इसका निर्माण भारतीय रेलवे द्वारा किया गया है। तो बोगीबेल ब्रिज किस नदी पर बनाया गया है? ये ब्रह्मपुत्र पर। ठीक है, 25 दिसंबर को इसका उद्घाटन किया जाएगा। क्वेश्चन एट दोस्तों, 2023 में वर्ल्ड कौन सा देश वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप की मेजबानी करेगा? तो ये करेगा दोस्तों हंगरी। ठीक है, ऑप्शन डी हंगरी। देखिए दोस्तों, international association of athletics federation ने घोषणा की है कि बुडापेस्ट 2023 में वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप की मेजबानी करेगा। ठीक है, तो याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ दोस्तों, Tata motor senior national championship 2018 में संतावन किलोग्राम राष्ट्रीय खिताब किसने जीता है? तो जीता दोस्तों विनेश फोगट ने। ठीक है, ऑप्शन डी। ठीक है, कुश्ती में विनेश फोगट ने यूपी के गोंडा में Tata motor senior national championship में 2018 में संतावन किलोग्राम का राष्ट्रीय खिताब जीता है। ठीक है, विनेश फोगट याद रखिएगा। क्वेश्चन टेंथ दोस्तों, ड्रोन और उनके ऑपरेटरों के पंजीकरण के लिए किस मंत्रालय द्वारा डिजिटल स्काई प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया है? किया गया है नागरिक उड्डयन मंत्रालय। ठीक है, ऑप्शन सी। ठीक है, एक दिसंबर को ड्रोन और उनके ऑपरेटरों के पंजीकरण के लिए नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने डिजिटल स्काई प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। ठीक है, नागरिक उड्डयन मंत्रालय। क्वेश्चन इलेवेंथ दोस्तों, अभ्यास वज्र काया दो हज़ार अठारह भारत और किस देश के बीच आयोजित किया गया? ये राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों यूएसए। ठीक है, भारत और यूएसए, ऑप्शन बी अमेरिका। ठीक है, देखिए भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका के विशेष बलों ने एक दिसंबर दो हज़ार अठारह को वज्र काया नामक अपने सामरिक अभ्यास को पूरा किया है। ठीक है, क्वेश्चन ट्वेल्थ दोस्तों, new India insurance company limited के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक यानी सीएमडी कौन बने हैं? अतुल सहाय। ठीक है, अतुल सहाय, ऑप्शन ए। देखिए दोस्तों, Atul Sahai new India insurance company limited के चेयरमैन और सीएमडी बनाया गया है। ठीक है, अतुल सहाय को।
स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने अपनी डिजिटल ऐप योनो के लिए ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया है? तो ये किया दोस्तों स्वप्ना बर्मन को, ठीक है, ऑप्शन सी। ठीक है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने अपनी डिजिटल ऐप योनो के लिए स्वप्ना बर्मन को ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है, तो ये याद रखिएगा। ठीक है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के वर्तमान चेयरमैन कौन है? रजनीश कुमार है। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। क्वेश्चन फोर्टीन दोस्तों, किस मंत्रालय को राष्ट्रीय महत्व के लिए 2018 का स्कोच अवार्ड प्रदान किया गया है? किया गया दोस्तों नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय को। ठीक है, ऑप्शन सी। ठीक है, राष्ट्रीय महत्व के नवीन और नवीनीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय को राष्ट्रीय महत्व के लिए 2018 का स्कोच अवार्ड प्रदान किया गया है। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस हर वर्ष किस दिन मनाया जाता है? 9 दिसंबर को। ठीक है दोस्तों, 9 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस हर वर्ष मनाया जाता है। इसका उद्देश्य है भ्रष्टाचार के प्रतिकूल प्रभावों के बारे में जागरूकता, अवेयरनेस बढ़ाना। आपको बता दें कि वर्ष 2018 के लिए संयुक्त वैश्विक अभियान भ्रष्टाचार के खिलाफ संगठित विकसित किया गया है। आपको बता दें कि यह अभियान इस बात पर केंद्रित है कि भ्रष्टाचार शिक्षा, स्वास्थ्य, न्याय, लोकतंत्र, समृद्धि और विकास को कैसे प्रभावित करता है। ठीक है, तो अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस हर वर्ष किस दिन मनाया जाता है? 9 दिसंबर को। ठीक है दोस्तों, अब देख लेते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो का आंसर। मैंने क्वेश्चन पूछा था हर वर्ष कब अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस मनाया जाता है? राइट आंसर था ऑप्शन बी 7 दिसंबर को। ठीक है, सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था और काफ़ी डिटेल में लिखा था। अब देख लेते हैं दोस्तों आज का क्वेश्चन क्या है। आज का सवाल है, हाल ही में किसे मुख्य आर्थिक सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन दे रखे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा लोग पार्टिसिपेट करेंगे। ठीक है, आप लोग का बहुत कम लोग कमेंट करते हैं। यदि आप डेली वीडियोस देखते हैं तो ज़रूर लिखा करिए दोस्तों। ये जो भी मैं क्वेश्चन पूछा पूछता हूँ आपसे, सभी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट करेंगे और डिटेल के साथ लिखेंगे। ठीक है, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। साथ ही चैनल को Subscribe करना बिल्कुल ना भूलें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको इसी तरह की डेली वीडियोस मिलती रहे दोस्तों। ठीक है, और आपको आगामी एग्जाम्स के लिए ऑल the best. आपका दिन शुभ हो दोस्तों। और दोस्तों यदि आपने कल की वीडियो नहीं देखी current affairs की, तो जस्ट यहाँ पे प्ले हो गया स्क्रीन में, ज़रूर देख लीजिए। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहती है। और दोस्तों आप डेली मॉर्निंग में 15 से 20 मिनट का समय निकाल कर आप हमारे चैनल पर विजिट करके ज़रूर देखा करें Daily current affairs, क्योंकि current affairs का वेटेज हर एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो गया है। ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आजकल बनते हैं current affairs से रिलेटेड। ठीक है दोस्तों, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए, पढ़ाई करते रहिए। जय हिंद, जय भारत।